Hello everyone, welcome back to my channel Fabulous Corner. आज मैं Hostel में जाने वाले बच्चों के लिए तीन ऐसी रेसिपीज़ बताने वाली हूँ जो महीनों तक चलेंगी। अगर आपका बच्चा Hostel जा रहा है, जैसे कि मेरा बेटा गया है, तो आप भी झटपट से बनने वाले ये इंस्टेंट स्नैक्स जो कि बहुत ही tasty, यम्मी और हेल्दी हैं, अपने बच्चों को बनाकर दीजिए और बच्चे महीनों तक अपने घर से बना हुआ नाश्ता एंजॉय कर सकते हैं। तो बिना देरी के चलिए वीडियो शुरू करते हैं, वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले मैं बनाऊँगी प्रोटीन से भरपूर सत्तू के लड्डू। सत्तू आप चाहें तो सत्तू का पाउडर मार्केट से भी ले सकते हैं। वैसे भुने चने को आप इस तरह से पीस लीजिए तो यही इसी से सत्तू का पाउडर बनता है। तो मैं तो मार्केट से सत्तू पाउडर नहीं खरीदती हूँ क्योंकि उसकी कोई गारंटी नहीं होती कि क्या मिला हुआ है, अपने आप ही बनाती हूँ। और ये देखिए, आपको लगेगा छिलके रह जाएँगे, डोंट वरी, छिलके बिल्कुल भी नहीं रहते। इस तरह से आप सीव से, छलनी से उसे छान लीजिए और बिल्कुल आटे जैसा पाउडर आपको मिल जाएगा। बहुत सॉफ्ट, हेल्दी, tasty ये लड्डू होते हैं। और अभी जैसे कि मौसम भी बहुत अच्छा है तो पूरा कई महीने, एक से डेढ़ महीने तक ये लड्डू चलते हैं। फिर हम करेंगे एक कढ़ाई तैयार जिसमें मैंने डाला है देसी घी। इसे आप देसी घी में ही बनाइएगा। आप अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स और नट्स सीड्स ले लीजिए। मैंने बादाम, काजू, फ्लैक्स सीड्स, पंपकिन सीड और अखरोट लिया है। इन्हें अच्छे से देसी घी में फ्राई करना है, जलाना नहीं है, बिल्कुल हल्का सा ये करारे हो जाएं इस तरह से, क्योंकि आगे हमें इनका पाउडर बनाना है तो जलाना बिल्कुल भी नहीं है किसी चीज़ को। हल्की आंच पर हम इन्हें अच्छे से फ्राई करेंगे। ये देखिए हमारे सीड्स और नट्स बिल्कुल फ्राई हो गए हैं। देसी घी जितना मर्जी डालिए, कोई रोक नहीं है। और इन्हें हम निकाल लेंगे। अब हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा और घी, क्योंकि अब हमें डाल अब हमें भूनना है सत्तू का पाउडर। और ये क्या होता है ना, पहले आप थोड़ा-थोड़ा करके घी डालिएगा बैचेज में, एक साथ सारा घी डालने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा घी आपके लड्डू को बहुत ज़्यादा मॉइस्ट कर देगा, वो लड्डू बांधने में दिक्कत होगी। तो पहले थोड़ा-थोड़ा करके आपको ज़रूरत के हिसाब से उसमें घी डालते रहिए। मिड टू लो फ्लेम पर हमें इसे फ्राई करना है, ना तो कम रखनी है फ्लेम, ना ही हाई रखना है। कम पे क्या होता है, वो कच्चा स्वाद आ जाता है और हाई पर एकदम से सत्तू का कलर बदल जाता है, लेकिन उसका कच्चापन नहीं निकलता। ये देखिए मेरा सत्तू पूरा घी एब्जॉर्ब कर लिया था, ड्राई हो गया था। थोड़ा सा देसी घी मैंने और डाल लिया है। मैं डाल रही हूँ गाय का दे, देसी घी। और ये देखिए इस तरह से मिड टू लो फ्लेम पर हम इसे हल्के हल्के हाथ से चलाते हुए भूनेंगे और इससे बहुत ही भीनी भीनी खुशबू आती है। जो बच्चे टीनेज में हैं, जैसे कि मेरा बेटा है, जिम जाना चाहते हैं और गेनिंग की तरफ है, मतलब वेट गेन करना चाहते हैं, तो उनके लिए तो लड्डू मस्ट हैं। और मेरे बेटे के साथ साथ उसके बहुत सारे फ्रेंड्स को ये सब स्नैक्स बहुत पसंद आए और इन स्नैक्स के थ्रू उसके बहुत सारे लोगों से फ्रेंडशिप भी हुई है। तो स्नैक्स आपका मतलब प्यार तो आपके बच्चे के साथ भेज ही रहे हो आप स्नैक्स के रूप में, ये स्नैक्स मदद करते हैं उसके नए नए और अच्छे फ्रेंड्स बनाने में भी। तो चलिए अपनी रेसिपी की तरफ बढ़ते हैं। ये देखिए मैंने ये गोल्डन ब्राउन कर लिया है, अपना सत्तू फ्राई कर लिया है। अभी ये बहुत ज़्यादा गर्म है, इसलिए हम इसे बड़े बर्तन में फैला देंगे। तब तक मैंने ड्राई फ्रूट्स का पाउडर बना लिया है, क्योंकि जो बड़े चंक्स आते हैं तो वो लड्डू की शेप भी ख़राब करते हैं और बच्चों को पसंद भी नहीं होता है। फिर ये देखिए, अच्छे से हम ड्राई फ्रूट्स का पाउडर जो मिक्सचर हमने बनाया था वो इस मटेरियल में मिला देंगे। सत्तू तो हेल्थ के लिए अच्छा होता ही और हमने सारे ज़रूरी नट्स और सीड्स इसमें डाले हैं जो बच्चों के सेहत के लिए बहुत अच्छे होते हैं, तो ये लड्डू बहुत अच्छे बनने वाले हैं। अब हम हाथ से टच करके देखेंगे, मटीरियल अभी गर्म था तो थोड़ी देर पाँच से दस मिनट के लिए इसे रख देंगे रेस्ट करने के लिए। जब ये थोड़ा सा गुनगुना हो, आप हाथ से उसे छू सकें, इतना गर्म हो, तो इसमें मिलाएंगे पिसी हुई चीनी या बूरा। मैंने इसमें बूरा मिलाया है और ये देखिए अच्छे से इस तरह से बाइंड करके देखेंगे, क्योंकि हमने घी अच्छा सारा डाला है और गुनगुने में ही हमने ये मीठा भी मिलाया है, तो लड्डू बहुत आराम से बनकर तैयार हो जाते हैं, बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होती। और खाने में तो ये हंड्रेड अपॉन हंड्रेड है। आप ज़रूर, अगर आपका बच्चा Hostel जा रहा है या नहीं भी जा रहा है तो उसके लिए भी ये लड्डू ज़रूर बनाइएगा और मेरे साथ पिक्स इंस्टाग्राम पर ज़रूर शेयर कीजिएगा। तैयार है हमारे हाई फाइबर प्रोटीन से युक्त सत्तू के लड्डू, तो बहुत अच्छे लगते हैं, बच्चों के फेवरेट होते हैं। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलते हैं अपनी नेक्स्ट रेसिपी की तरफ, जो है एक नमकीन, क्योंकि मीठा तो हो गया, अब नमकीन भी होनी चाहिए। नमकीन के लिए मैंने सबसे पहले लिए कच्ची मूंगफली एक कप। आप चाहें तो मूंगफली अगर आपके बच्चे को ज़्यादा पसंद है कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने इसमें बादाम डाले, मेरे बेटे को काजू पसंद नहीं, अदरवाइज़ आप काजू काजू भी डालिएगा। हरी मिर्च लिए हैं दो, स्लिट करके लंबी इनके बीज निकाल दीजिए क्योंकि वो बहुत ज़्यादा तीखा कर देते हैं। और मैंने लिए हैं दस से बारह करी पत्ते, फ्रेश करी पत्ते लीजिएगा, उससे उसकी महक और जो टेस्ट आता है, जो फ्लेवर आता है, बहुत अच्छा आता है। ये मैंने लिए हैं Cornflakes. आप चाहें तो मक्की का पोहा भी ले सकते हैं, लेकिन जब हम मक्का का पोहा लेते हैं तो उसे हमें डीप फ्राई करना पड़ता है, नहीं तो उसमें फ्लेवर नहीं आता, इसलिए मैंने Cornflakes लिए। और Cornflakes लेने का फ़ायदा क्या होता है, आपको ऊपर से जो खट्टा मीठा मिक्सचर बनाते हैं ना, उसमें चीनी डालनी पड़ती है, वो आपको बिल्कुल डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए बनाते हैं अपनी Cornflakes की पाँच मिनट में बनने वाली झटपट से क्रंची tasty यम्मी नमकीन। सबसे पहले हम रिफाइंड ऑयल लेंगे, कोई भी फ्लेवर का, ये देसी घी में प्लीज़ मत बनाइएगा क्योंकि वो बाद में जाके ज़बान पे स्टिक हो जाता है। तो अपनी सारी जितनी भी हमने मूंगफलियाँ ली थी, बिल्कुल मिड टू लो फ्लेम पर हम इन्हें अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई होने के बाद ये देखिए इन्हें हम ऐसे एक टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे। फिर हम अपने बादाम फ्राई करेंगे। आप चाहें तो होल बादाम भी डाल सकते हैं या पीसीस भी कर सकते हैं। ये भी बादाम भी जलाना आपको कुछ भी नहीं है, लाइट कलर में आपको फ्राई करना है। फिर हम जब कड़ी पत्ते और हरी मिर्ची डालते हैं तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, ये देखिए इस तरह से छिटकते हैं तो प्लेट थोड़ा इसके ऊपर कढ़ाई के ऊपर करके डालिएगा, बिल्कुल लो फ्लेम पर करके डालिए। और ये देखिए इस तरह से चटकता है तो ये हरी मिर्ची और कड़ी पत्ता अच्छे से फ्राई हो जाए, उसके बाद हम डालेंगे इसमें Cornflakes. और ये नमकीन है ना, ये इतना आपके ज़बान को मतलब इसकी आदत पड़ जाएगी। जैसे कुरकुरे आए थे ना पहले कि एक बार खाओ तो आपका मन नहीं भरता, उसी तरह से ये नमकीन बनने वाली है। तो बिल्कुल लो फ्लेम पर, ना ही मिड रखनी है ना हाई, बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको इन Cornflakes को हल्के हल्के हाथ से अलट पलट करके तेल में इन्हें फ्राई अच्छे से भूनना है। देखिए कितना क्रिस्पी ये हो जाते हैं। और मैं सच बताऊँ, मेरे बेटे को, उसके फ्रेंड्स को इतना ज़्यादा पसंद आई। मेरा बेटा तो बोलता है, मम्मा एक बार खाना शुरू करता हूँ तो मन नहीं भरता, मतलब पेट भर जाए लेकिन मन नहीं भरता। और इसमें कुछ ऐसा भी नहीं है कि आप डीप फ्राई कर रहे हो, बहुत कम ऑयल में बन जाने वाली हेल्दी सी चीज़ है कि पीनट्स अच्छे हैं हेल्थ के लिए, बादाम अच्छे हैं और Cornflakes तो अच्छा होता ही है। अब ये देखिए, मेरा बेटा तो होल बादाम खाने वाला नहीं है, इसलिए मैं बादाम को चार पीसीज में इस तरह से करके डाल रही हूँ। आपका बच्चा अगर और कोई नट्स सीड्स भी खाता है तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। आप ऐसे ही बनाइएगा, बहुत बहुत ज़्यादा tasty बनने वाली है। बच्चे को तो बनाकर दीजिए ही, खुद भी बनाकर रखिएगा घर में। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के हिसाब से सफ़ेद नमक। अब हम इसमें डालेंगे तीखा करने के लिए लाल मिर्च, कलर वाली मिर्ची बिल्कुल मत डालिएगा। थोड़ा सा डालेंगे काला नमक, फिर डालेंगे हम इसमें चाट मसाला। इसका तीखा टेंगी टेस्ट बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है क्योंकि Cornflakes Cornflakes में अपनी मिठास होती है और ये सारे मसाले इसे नेक्स्ट लेवल पहुंचाने वाले हैं इसके स्वाद को। और बाज़ार से कहीं गुना अच्छी tasty ये नमकीन लगती है और हेल्दी तो है ही क्योंकि इसमें नट्स, सीड्स और ड्राई फ्रूट्स है, Cornflakes हैं। तो एक बार ज़रूर बनाइएगा Cornflakes वाली ये tasty चटपटी नमकीन। अब हम बनाएँगे ये Mathri Bites. जैसे हम मठरी का आटा लगाते हैं, मैदा में मैंने ये डाला है नमक, अजवाइन और कसूरी मेथी और एक टाइट डो लगा लिया है। इसे इस तरह से फोल्ड कर करके इसमें तह लगा लगा के हम इसे अच्छे से इस तरह से सीजर से काट के छोटे-छोटे से बाइट्स बनाएँगे। मठरी क्या होती है, एक मठरी जब बच्चा खा ले या दो खा ले तो वो पेट भर जाता है और फिर वो जगह भी ज़्यादा घेरती हैं। तो जैसे कॉलेज में जा रहा है बच्चा तो लेके जाने में आलस करता है, लेकिन इस तरह की मठरियाँ आप अगर छोटे-छोटे बाइट्स के रूप में बनाएँगे तो आप जिप पाउच में डालिए, बच्चा बैग में भी ईजीली ले जाएगा। अब हमें इसे डालना कैसे है, ये देखिए कढ़ाई में मिड टू लो फ्लेम पर हमें ऑयल को तैयार कर लेना है, बहुत तेज़ और ठंडा तेल नहीं होना चाहिए। अब ये सारे जो हमने मैदा की कटिंग्स करके रखी थी, इन्हें इस तरह से प्लेट से जिस तरह से मैंने गिराया है धीरे-धीरे कढ़ाई में हम इन्हें डाल देंगे। और ये देखिए बिल्कुल भी चिपकती नहीं है, ये मिड टू लो फ्लेम है। देखिए अभी झाग आया हुआ है ना, थोड़ी देर में सारा झाग सेटल हो जाएगा और बहुत ही ऐसे धीरे-धीरे से चलाते हुए हम इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। कुछ लोग इन्हें इस तरह से डायरेक्ट मतलब ऑयल में भी काट काट कर डालते हैं, ये गलती मत कीजिएगा क्योंकि इससे इतना छींटा पड़ता है, हाथ और पैर पे जलने का डर रहता है, तो ये मेथड आप यूज़ मत कीजिएगा। और ये देखिए विद इन टेन मिनट्स हमारे Mathri Bites तैयार हैं, बहुत क्रिस्पी tasty कुरकुरे लगते हैं। आप चाहे तो इनमें मैदा के साथ थोड़ा सा सूजी भी मिला सकते हैं पीस कर, लेकिन ये ऐसे भी बहुत tasty बनते हैं। तो मेरे बच्चे को और उसके फ्रेंड्स को तो बहुत ये पसंद आए हैं स्नैक्स। आपको कैसे लगे आप ज़रूर बताइएगा।
आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।